हाई अब्रिवन वेलकम टो डिश्टल जी के क्लास से तो मुझे पता है आप सब होली के तयारी में जो है बिजी होंगे बट मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ अगर आप मेरे चानल से जोड़े हो तो मैं आपको समय से पहले सारी चीजे इसलिए बताती हूँ ताकि आ यह नोटिफिकेशन आना है यूटिट भी नहीं होना है तो हम अराम से करेंगे फिर उस अराम के चक्कर में एक्जाम के नोटिफिकेशन आने के बाद हड बड़ा हाट ही और नंबर उतने नहीं आप आते हैं ठीक है जैसा कि मैंने हमेशा से बोला है कि अगर आप पहले से पढ़ाई करोगे तब ही जाकर आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे अगर भरती आने वाली होती है या फिर नोटिफिकेशन आने वाला होता है तो उसका जो एक बोलते हैं थोड़ी थोड़ी चीजे बाहर आने लगती है तो फिलहाल जो चीजे मेरे पास information आई है मैंने जहां से पता करने की कोसिस की है उस base पे मैं आपको सब कुछ बताने वाली की ज़रूत नहीं है टेलिग्राम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन वाक्स में मिल जाएगा या फिर आप डिस्टल जी के क्लासे सर्च कर लीजेगा क्योंकि वहां पे मैं आपको पीडियोग देजूंगी ठीक है तो जो लोग सेल्फ से पढ़ना चाहते मैंने खुद यूपिड़ की जो तैयारी से से की है आप मेरा मार्सिट देख सकते हो मैंने खुद की मैंनस 125 नंबर तक मैंने गेन किया है तो सेम उसी नोट से मैं आपको पढ़ाने की कोसिस करूंगी और आपको पहले से तैयारी करनी है ठीक है आप सभी की बहुत सारे कोशन से और कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देनी है क्योंकि प्रिवेस एपेपर मॉग टेस्ट का बहुत इंपॉर्डिन रोल है आपके कोशन थे कि यूपिड़ दोजा तेस का जो क्या आएगा भी या नहीं उसका फॉर्म कब तक आएगा बीट बीटी से में से कौन भर सकता है क्या सीटेट वाले अलिजबल हैं दूसरा जो नया आयोग बनने वाला है तो वन बाई फोर्थ नंबर आपके जुड़ने की भी बात हो रही है तो क्या ये सारी चीजे होंगी या नहीं होंगी अगर आप सच में इस साल नौकरी चाहते हो ना या फिर आप चाहते कि जो भी होनी चाहिए तो फिर ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कि यहां से मुझे नहीं लगता है कि यूपिटेट चाहें सीटेट से रिलेटेड हमेसा टाइम टू टाइम पर मैंने ही आपको सबसे पहले हर एक इंफॉर्मिशन देनी क मैं जिनने जानती उन लोगों ने भी इतना ही महंगा पास खरीदा हुआ है तो आप टेस्ट बुक से ले सकते हो क्यों कि वहां पर ओफर चल रहा है और यहां पर आपको सिक्स मंत की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी क्या होता है कि पहले आप जो चीज मालो आपने एक सा सस्ता में कैसे मिल गया तो मेरा काम है आपको सहीं इंफोर्मेशन देना तो साथ से आठ मार्श के बीच में अगर आप लेते हो तो आपको जो है 18 महीने का पास मिलेगा आप सोचो 18 महीने का सेम उसी प्राइस में बट अगर आप वैसे लोगे तो आपको 299 में पड़ेगा आप इसको 500 में भी खरीदने को तैयार हो जाओगे जब आपको लगेगा कि अरे आप नोटिफिकेशन आ गया है ठीक है यहां पको यूपिटेट के लिए यही इसी को फॉलो किया था टेस्ट बुक को क्योंकि मैंने यूपिटेट में हर एक जो इस्टेट के टेट होते है उसको भी किया है ठीक है तो यह मैंने आपको बता दिया है देखें मैं आपको एक चीज़ बताने वाली हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप सच में यूपिटेट सूपर टेट देना चाहते है तो यूपिटेट की नोटिफिकेशन आपको बहुत जल सुनाई देन जैसे कि मैंने हमेशा बोलाए कि सिक्षा सेवय चैन आयो का गठन होने वाला है वो तो हो जाएगा क्योंकि अब सारे एक्जाम स्टीचिंग वही कराएंगे उनका अपना खुद का एक होगा कि हमको कैसे कौन से एक्जाम कराना है तो आपको नोटिफिकेशन की अगर मैं ब पता नहीं कब आएगा फिर पता है क्या होगा आप नहीं पढ़ाई करोगे फिर अचानक से सारी चीज़े होने लगेंगी और आप इत्यास उठागर देख लिए सूपर डेट का कितना फास्ट ही एक्जाम कराते हैं अगर इनको लेना है चौबिस में लोग सभा का उत्तर प्रदेश का तब तो इन्होंने नहीं कराया 17,000 वैकेंसी की बात भी की थी बट इस बार ऐसा कुछ नहीं है काफी समय से वैकेंसी भी नहीं आई है तो इस बार आपको बहुत कम से कम 50,000 से उपर ही वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी तो आपको इसलिए इस प्र दोनों eligible हैं, आप paper 1 भी भर सकते हो, paper 2 भी भर सकते हो, primary के लिए आपका paper 1 जो है वो clear होना जरूरी है, ये भी मैने आपको बता दिया, तो क्या सिक्षक भरती में, super debt में, up debt के marks जुडेंगे, 1 by 4 कास जो है हम सुन रहे थे काफी समय से, देखें इस बार जो है, जैसा कि बह हमारा पास हो गया है, हमको इसमें बहुत टॉप करना नहीं है, तो अब मुझे ऐसा लगता है, कि up debt इस वज़े से बहुत से लोग भरते नहीं, क्योंकि उनका clear हो चुका है, वो लोग super debt भरते हैं, तो हो सकता है कि ये ज्यादा फॉर्म भरवाने के लिए ऐसा कर लें, क्य क्योंकि आप कोई पता है, at the end इनको अपना फाइदा चाहिए ही, तो maybe ये हो भी सकता है, और नया सिक्षा सेवा चैन आयो का गठन होगा, तो ये सारी चीज़े अपने तरीके से, नय तरीके से करेंगे, अच्छा, इसमें नुकसान क्या हो सकता है, नुकसान यही हो सकता है कि हमने पहले पढ़ाई कि बहुत से लोगे जुन्होंने काफी, दो से तीन मार्क सिट होगी जिनके पास, वो ये सोच रहेंगे कि इतना नंबर आ चुका है, चलो हम पास हो जाएंगे, बट अगर ये नंबर एड होने लगा, वन बाइ फोर्थ नंबर, तो आप सोचो, इस आगे 100 नंबर हो गया, तो फिर आपको दुबारा से महनत करने की जरूत पड़ेगी, क्योंकि मेरे पास कमेंट्स आते हैं, कि मेरे सीटेट क्लियर हम यूपिटेट दे या ना दे, देखो नंबर एड होगा, तब आपको देना पड़ेगा, क्योंकि एक भी नंबर हम जो है यह नहीं चाहेंगे, कि चलो हमारा एक, हर इंसान चाहता है कि एक नंबर भी कैसे करके हमारा जूड जाए, ठीक है, तो उस चक्कर में आपको यूपिटेट भी देना पड़ेगा, अभी फिलहाल इस पे कितना वो होगा कि जूडेगा या नहीं जूडेगा, यह नोटिफि कि इसे एकजाम होने वाला है, तो कुछ भी हो सकता है, अचा सलेबस के लिए कोश्चन आ रहा था, इसके लिए, यूपिटेट के लिए, देखो सलेबस में कुछ चेंज नहीं होता है, क्या चेंज कर लेंगे ये लोग, यह हो सकता है कि एनिपी हो गया, निपुड हो गया, इसको भी हम अड कर दें, बाकि सब कुछ सेम वैसा ही रहेगा, सलेबस में चेंज नहीं होगा, हाँ, super tutte में हो सकता है, जैसे केवेस में changes हुए है, वैसे ही, negative मार्किंग होगी नहीं, ना तो यूपिटेट में होगा, ना super tutte में होगा, तो आप लोग इस लिए अच्छे से देना होगा और अगर Uptet के नंबर नहीं जुडते हैं तो बहुत अच्छी बात है फिर तो आपका सीटेट का जो मार्क सीट होगा या फिर जिसने बहुत पहले पास किया है उसी के मार्क सीट पर आपका वैलिड हो जाएगा ठीक है और सब्जेक्ट आपको पता ही है जैसा कि सीटेट में होता है हिंदी, इंगलिस, सीडीपी, मैथ, ईवियस और आपको यहां पर अप्षंटे भी मिलेगा हिंदी, इंगलिस में आप या तो एंगलिस लेलो या संस्कृत में लेखा तो इसमें आपको पूता इसमें है पर बहुत सी लोग होंगे जिनके नंबर बहुत कम होंगे यूपी टेट में तो फिर आपको और भी जादा महनत करनी की जरुद पड़ेगी इसलिए यह मत सोचो कि भरती नहीं आएगी यूपी टेट नहीं आएगा आ भी जाएगा और पता भी नहीं चलेगा क्योंकि आपको मैंने आपको बता दी है फिर भी कोई डाव तो कमेंट कर दीजेगा क्लासे चल रही है प्लीज क्लासे जरूर देखो पीडियाप चाहते हो तो टेलिग्राम जोइन कर लेना मिलते हैं नेक्स क्लास में थैंक्स फॉर वाची